तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं class ninth NCERT exercise 1.3 के बचे हुए कुछ एग्जाम्पल्स को। इसके पहले के एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज को अगर आपको देखना है तो प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हो। फिलहाल के लिए एग्जाम्पल नंबर नाइन समझते हैं। Show that 0.2353535 is equal to 0.235 bar can be expressed in the form of p upon q। मतलब आपको 0.235 बार को एक्सप्रेस करना है p upon q के फॉर्म में, p upon q के फॉर्म में आपको बताना है इसे, या रेशनल नंबर के फॉर्म में बताना है, where p and q are integer, जहाँ पे p और q कुछ इंटीजर्स होंगे और q की वैल्यू जीरो के इक्वल टू नहीं आना चाहिए। सॉल्व करते हैं। पिछले एग्जाम्पल्स अगर आप देखेंगे तो जल्दी से समझ में आएगा आपको। यहाँ हो सकता है कुछ एरर रह जाए आपके लिए, कुछ चीज़ें क्लियर ना हो, तो पिछले एग्जाम्पल्स को ज़रूर देखिएगा आप हमारी प्लेलिस्ट से। फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं, सॉल्व करते हैं एग्जाम्पल नंबर नाइन को। तो जैसे हमने पहले क्लियर किया था, जो भी आपको दे रखा है वो आप zero point two three five three five three five को या तो आप zero point two three five बार लिख सकते हैं। थ्री फाइव बार, थ्री फाइव के ऊपर बार लगा हुआ है, इसका मतलब ये है कि थ्री फाइव बार बार रिपीट हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे three five three five three five repeat हो रहा है, उसको हमने थ्री फाइव बार भी लिख सकते हैं, two zero point two three five bar लिख दिया। तो जैसे कि हमने पहले एग्जांपल्स में क्लियर किया था कि जो भी आपको दे रखे हैं उसको आप x मान लो या कुछ भी वैल्यू मान लो, तो हम यहाँ पे लेट करके लिख देते हैं, मान लेते हैं कि x is equal to zero point two three five three five three five और आगे डॉट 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 का मतलब ये थ्री फाइव आगे की तरफ और बढ़ता जा रहा है और हमने इसको x मान लिया। फिर हमने x मानने के बाद ये देखा था कि किस नंबर का हम इंटू कर रहे हैं, टेन का या हंड्रेड का। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं थ्री फाइव रिपीट हो रहा है और थ्री फाइव टू डिजिट्स का है और हंड्रेड में टू जीरो होते हैं, तो हम two zero point two three five में मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड का। तो इस ये जो आपका x is equal to zero point two three five है, इसको हम पहले तो फर्स्ट इक्वेशन मानते हैं, जैसे आपने पहले देखा होगा कुछ एग्जाम्पल्स में हमारी वीडियो में। सेम हम यहाँ पे भी इस इक्वेशन फर्स्ट में हंड्रेड का इंटू करेंगे दोनों तरफ। हंड्रेड का इंटू क्यों किया, क्योंकि थ्री फाइव के ऊपर बार है, थ्री फाइव टू डिजिट का है और थ्री फाइव रिपीट हो रहा है, तो हम हंड्रेड में दो जीरो आते तो हंड्रेड का इंटू करेंगे। अगर ये ऐसा कुछ होता ज़ीरो पॉइंट टू थ्री और थ्री के ऊपर बार होता तो ये zero point two three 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 repeat होता। तो इसका मतलब केवल थ्री एक सिंगल डिजिट है तो हमने टेन का इंटू करते हैं। फिलहाल के लिए हम यहाँ पे हंड्रेड का इंटू करेंगे क्योंकि टू डिजिट के ऊपर बार लगा हुआ है, तो हंड्रेड का इंटू करते हैं यहाँ पे दोनों तरफ, मल्टीप्लाइंग मल्टीप्लाइंग बाय हंड्रेड बोथ साइड्स, दोनों तरफ हम हंड्रेड का इंटू कर रहे हैं फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे हो जाएगा ये हंड्रेड इंटू एक्स Hundred into x equal to hundred into zero point two three five three five three five और डॉट डॉट डॉट। तो दोनों तरफ हमने हंड्रेड का इंटू कर दिया, ध्यान रखिएगा दोनों तरफ ही हंड्रेड का इंटू होगा। ओके, अब ये जो इंटू करने के बाद हम प्रॉपर व्यवस्थित लिख देते हैं इसको, तो हंड्रेड का जब इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड इंटू एक्स मतलब हंड्रेड एक्स। और लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था कि अगर आप हंड्रेड का इंटू करें तो ये डेसिमल आगे की तरफ शिफ्ट होगा, क्योंकि डिजिट या जो भी नंबर आपका बनेगा वो बड़ा बनेगा, तो डेसिमल उठ के यहाँ आएगा तो ये हो जाएगा two three twenty three point five three five three five. अब देखिए यहाँ पे थ्री फाइव डबल बार दिख रहा है और आपकी जो इक्वेशन फर्स्ट है उसमें थ्री बार दिख रहा है, यहाँ पे टू टाइम दिख रहा है, sorry three five three five दो बार आ रहा है, यहाँ पे three time three five three five जो है तीन बार आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये थ्री फाइव को यहाँ पे दो बार लिख सकते हैं। अब ऐसा क्यों किया हमने, ताकि हम जब माइनस करेंगे एक के नीचे एक रख के तो वो प्रॉपर हो सके माइनस। अभी माइनस कैसे होगा वो बताऊँगा मैं आगे, फिलहाल हम क्यों लिख रहे हैं ताकि माइनस करते वक्त हमें थोड़ा कन्फ्यूजन ना हो। फिलहाल के लिए हमने थ्री फाइव को रिपीट कर दिया, थ्री फाइव वैसे भी आगे बढ़ ही रहा है लेकिन हमने एक बार और लिख दिया हमारी तरफ से, डॉट लगा के सेकेंड इक्वेशन लिख देते हैं। अब हमें पता है कि सेकेंड इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन से बड़ी है, यहाँ पे दिख भी रहा है अलग ही, तो हम सेकेंड इक्वेशन से फर्स्ट इक्वेशन को माइनस कर देंगे। तो यहाँ लिख देंगे subtract equation first from second. तो हम फर्स्ट इक्वेशन को सेकेंड से सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस करेंगे, लिख देते हैं सेकेंड इक्वेशन को पहले hundred x is equal to twenty three point five three five three five three five dot dot dot. Next इसी के नीचे हम फर्स्ट इक्वेशन को लिखेंगे ताकि हम माइनस कर पाएँ, तो x is equal to zero point, अच्छा लिखते वक्त ध्यान रखिएगा ये वाली इक्वेशन डेसिमल के नीचे पहले डेसिमल लगा दीजिए ताकि आपको सॉल्व करते वक्त प्रॉब्लम ना आए। यहाँ पे लिख दिया टू थ्री फाइव थ्री फाइव और ये थ्री फाइव, तो आपको माइनस करते वक्त दिक्कत ना आए इस वजह से मैंने यहाँ पे एक सिंगल थ्री फाइव को बढ़वा दिया था, थ्री फाइव का एक पेयर और बढ़वा दिया था, डॉट लगा दिया, एक के नीचे एक रख दिया। वापस समरी कर लेते हैं। सबसे पहले हमने इसको एक्स माना जो दे रखा था, थ्री फाइव पे मल्टीप्लाई इसलिए किया, इसमें थ्री फाइव के ऊपर बार लगा था, टू डिजिट का था, इसलिए हमने हंड्रेड का दोनों तरफ इंटू कर दिया इक्वेशन फर्स्ट बना के। इंटू करने के बाद जो हमें मिला, और डेसिमल दो डिजिट शिफ्ट इसलिए किया क्योंकि हंड्रेड का इंटू किया था, जो भी हमें मिला उसको इक्वेशन सेकंड दे दिया। इक्वेशन सेकंड बड़ी है, इक्वेशन फर्स्ट जो छोटी है, सेकंड में से फर्स्ट को अब माइनस करने वाले हैं। सेकंड इक्वेशन रख दी एज इट इज जैसी दे रखी थी वो फर्स्ट इक्वेशन को उसके ठीक नीचे रखा, डेसिमल के नीचे डेसिमल रखा ताकि माइनस करते वक्त कोई दिक्कत ना हो। ये zero as it is note कर लिया, अब माइनस कर लेते हैं। तो हंड्रेड एक्स में से ये जो है वन एक्स है तो माइनस होगा तो नाइन्टी नाइन एक्स आएगा। इनको माइनस करेंगे तो यहाँ तक तो पूरा ज़ीरो आ जाएगा, zero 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 six time पे। फाइव में से टू जाएगा थ्री आएगा, और यहाँ डेसिमल की जगह डेसिमल, और twenty three as it is, twenty three as it is आ गया।
ओके, फाइव में से टू आया थ्री आ गया यहाँ पे, और twenty three as it is, और डेसिमल की जगह डेसिमल लग गया। इतना मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, ninety nine x equal to twenty three point three. अब इसको हम साइड से सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि हमें x की वैल्यू निकालना है। x की जो भी वैल्यू आएगी वो फ्रैक्शन के फॉर्म में आएगी, मतलब p अपॉन क्यू के फॉर्म में आएगी। ओके, तो x is equal to आ जाएगा ट्वेंटी थ्री पॉइंट थ्री अपॉन ये जो आपका 99 है अपॉन में चलेगा, मतलब यहाँ 99 जो था x के मल्टीप्लाई में ये हमने अपॉन में पहुंचा दिया इसके, ठीक है, ये कुछ इस तरह से। अब इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं तो x is equal to आ जाएगा ट्वेंटी थ्री पॉइंट थ्री था, लेकिन यहाँ का हम डेसिमल हटाएंगे तो नीचे एक जीरो लग जाएगा, या डेसिमल हटा के नीचे टेन लगेगा, क्योंकि आप ऐसा बोल सकते हो कि डेसिमल हटेगा तो नीचे वन और डेसिमल का जितनी डिजिट है उतना जीरो, तो टेन नहीं लिखते हुए डायरेक्टली मैं डेसिमल हटा के यहाँ पे जीरो लिख रहा हूँ। तो टू डबल थ्री अपॉन में आ गया नाइन नाइन जीरो। आप चाहे तो इसको सॉल्व कर सकते हैं, फिलहाल मैं, मैं इसको एज it is रख रहा हूँ। तो ये एक्स की वैल्यू आ गई है two double three nine nine zero. तो इस तरह से आप इसको फ्रैक्शन में ला सकते हो। तो ये जो नंबर है आपका zero point two three five bar, हमने इसको डेसिमल एक्सपेंशन को पी अपॉन क्यू या फ्रैक्शनल फॉर्म में या रेशनल नंबर के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब इस पर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करिए, इससे जुड़ा कोई क्वेश्चन देखना है तो आप हमारी प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। बढ़ते हैं एग्जाम्पल नंबर टेन की तरफ। Okay, next and last example number ten है, इसको समझते हैं। इसमें लिखा है find an irrational number between one upon seven and two upon seven. मतलब वन अपॉन सेवन और टू अपॉन सेवन के बीच में आपको irrational नंबर्स को पता करना है। अब irrational नंबर्स क्या होते हैं इसको पता करने के लिए आपको हमारी पुरानी वीडियो देखना पड़ेगी, हमने पूरी डिटेल में उसको बता रखा है कि irrational नंबर क्या होता है। फिलहाल के लिए हम अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जल्दी से irrational नंबर निकाल लेते हैं। तो वन अपॉन सेवन और टू अपॉन सेवन के बीच में irrational नंबर क्या होता है उसको रफली हम समझेंगे भी आगे, थोड़ा बहुत बेसिक समझ में आ जाएगा वैसे इस क्वेश्चन में आपको। तो वन अपॉन सेवन और टू अपॉन सेवन के बीच में आपको irrational नंबर निकालना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले वन अपॉन सेवन को टू अपॉन सेवन को सॉल्व कर लोगे, मतलब वन को सेवन से डिवाइड कर लोगे, टू को सेवन से डिवाइड करके डेसिमल में जो नंबर आएगा वो नोट कर लोगे। मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ जल्दी से। वन अपॉन सेवन को सॉल्व किया, मतलब वन को सेवन से डिवाइड किया, तो वन को जब हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो कुछ इस तरह से होगा। जल्दी सॉल्व कर लेते हैं इसे। डेसिमल लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे वन की वन टेबल में आता नहीं सेवन की, तो हमने यहाँ पे डेसिमल लगा के इसको टेन बनाया। सेवन की टेबल में वन टाइम पे सेवन लिखा, हमने टेन में से सेवन माइनस किया, थ्री आया, जीरो लगाया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी बना के वापस सेवन टू जा फोर्टीन किया, सिक्स जीरो लगाया, सेवन एट जा fifty six, four zero forty, seven five जा थर्टी फाइव, और यहाँ पे फाइव आया, जीरो लगा के इसको फिफ्टी बनाया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन।
ओके वन। अब देखिए यहाँ पे वन ये जीरो हो जाएगा वापस, लेकिन आप देख रहे हो कि जब सेवन से मैंने वन को डिवाइड किया तो इस तरह से सॉल्व हुआ और वापस टेन आ चुका है। इसका मतलब यहाँ वापस से जो स्टेप्स आएगी सेम रिपीट होने वाली है। तो zero point one four two eight seven five जो है इसका डेसिमल एक्सपांशन हो गया वन अपॉन सेवन का। मतलब वन अपॉन सेवन की जो वैल्यू है, जब मैं वन को सेवन से डिवाइड करूँगा तो zero point one four two eight five seven होगा। लेकिन ये वापस रिपीट भी होगा, यहाँ से वापस सॉल्व होगा, तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर बार लगा देंगे। बार का मतलब होता है कि ये जो पूरा ज़ीरो पॉइंट या one four two eight five seven जो नंबर आ रहा है, ये पूरा की पूरा ऐसा कैसा ब्लॉक वापस से रिपीट होगा। ओके, तो वन अपॉन सेवन को हमने सॉल्व किया, ये आया है। अब टू अपॉन सेवन को भी सॉल्व कर लेते हैं या टू को सेवन से डिवाइड कर लेते हैं। तो सेवन से डिवाइड करते हैं, इसको ज़ीरो बनाया डिसिमल लगा के, तो सेवन के डर में टू टाइम पे फोर्टीन आएगा, ट्वेंटी से छोटा नंबर सिक्स आया, ज़ीरो लगाया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फोर आया ज़ीरो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर वापस फाइव आया, ज़ीरो लगा के सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन आया ज़ीरो, सेवन वन जा सेवन, बचा थ्री, और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और बचा टू। अब देखिए टू आ चुका है, ट्वेंटी वापस से ये वाला जो पूरा ट्वेंटी आ चुका है, ये वाला पूरा स्टेप फिर से रिपीट होगा। तो हमने टू अपॉन सेवन को या टू को सेवन से जब डिवाइड किया तो इसका डेसिमल एक्सपेंशन आ रहा है zero point two eight five seven one four. और आपको पता है कि इसके बाद ये पूरा ब्लॉक रिपीट होने वाला है, मतलब वापस से two eight five seven one four आने वाला है, तो हम इसके ऊपर बार लगा देते हैं। तो ये बेसिक क्लियर हो गया होगा कि हमने वन अपॉन सेवन को सॉल्व किया तो ये आया और टू अपॉन सेवन को सॉल्व किया तो ये आया। इन दोनों को सॉल्व करने के बाद अब इन दोनों के बीच में हम irrational number पता करेंगे। बहुत ही ईजी है क्वेश्चन, बस एंडिंग में है। अब irrational number पता करने के लिए थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, तो शॉर्ट में समझे तो irrational number वो होते हैं जो डेसिमल में तो होते ही हैं, लेकिन डेसिमल के बाद में कभी भी जैसे रिपीट नहीं होते, जैसे one two three six eight seven eight कुछ भी नंबर आते जा रहे हैं, मतलब आपके नंबर बार बार रिपीट नहीं होगा कोई। जैसे यहाँ पे एक ब्लॉक पूरा रिपीट हो रहा है, ऐसा ऐसा ब्लॉक, या कुछ नंबर्स रिपीट हो रहे हैं बार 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 बार, यहाँ पे रिपीटेशन नहीं हो रहा। जैसे मान लो वन आ गया, टू आ गया ज़्यादा ज़्यादा, लेकिन वापस से आपका eight zero three five four five कुछ भी आता जाएगा, मतलब कंटिन्यूटी चलती जाएगी। तो ऐसे जो नंबर्स है जो रिपीट भी नहीं हो रहा, कोई ब्लॉक रिपीट नहीं हो रहा और कंटिन्यू जाते जा रहा है, ऐसे नंबर्स को हम irrational number बोलते हैं। ओके, ये शॉर्ट में मैंने समझा दिया। अब आपको क्या करना है, इन दोनों नंबर्स के बीच में, मतलब ये जो डेसिमल एक्सपांशन है ये और ये वाला जो डेसिमल एक्सपांशन है, इन दोनों डेसिमल एक्सपांशन के बीच में कोई से भी ऐसे नंबर ढूंढना है और उनको डॉट लगा के या कंटिन्यूटी में बना के लिख देना है, कितने भी नंबर। अब इन्होंने बोला केवल फाइंड एन irrational number, मतलब आपको केवल एक ही पता करना है, तो कोई सा भी नंबर, जैसे कि एग्जांपल के लिए यहाँ पे इन दोनों के बीच में क्या आ सकता है, यहाँ पे जीरो पॉइंट वन फोर लिखा है, यहाँ पे जीरो पॉइंट टू एट है, तो रफली अगर मैं बोलूँ फोर्टीन और ट्वेंटी एट बोल देता हूँ कि फोर्टीन और ट्वेंटी एट आगे के नंबर जो आ रहे हैं यहाँ पे, कि फोर्टीन और ट्वेंटी एट के बीच में क्या आता है, फिफ्टीन आता है, या बोल सकते हैं ट्वेंटी आता है, या बोल सकते हैं ट्वेंटी वन आता है। तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ कि जो इन दोनों के बीच में एक irrational number अगर मैं निकालना चाहूँ, वैसे तो इन्फाइनाइट निकाल सकता हूँ, कितने भी अनंत निकाल सकता हूँ, लेकिन अगर मैं एक कोई सा भी निकालना चाहूँ तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ कि zero point One six three four zero one three, कुछ भी कुछ भी लिख सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको रिपीटेशन में नहीं बताना है। डॉट डॉट डॉट, इसका मतलब क्या है कि इन दोनों के बीच का एक ई रेशनल नंबर ये आ गया। तो मैं लिख सकता हूँ कि irrational number between one upon seven and two upon seven is, ये हो गया एक। और भी लिखना है तो और लिख सकते हो, जैसे कि आगे का नंबर फोर्टीन और आगे का नंबर यहाँ पे ट्वेंटी एट, तो फोर्टीन और ट्वेंटी एट के बीच में रफली क्या हो सकता है और नंबर, और नंबर हो सकता है ट्वेंटी वन, तो जीरो पॉइंट टू वन लिख दिया मैंने आगे ताकि आपको समझ में आ जाए। और इसके बाद आपके हिसाब से नंबर रिपीट कर दो जैसा आपको ठीक लगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख रहा हूँ nine zero three seven dot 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 dot, कुछ भी लिख सकते हो, बट रिपीटेशन नहीं दिखाना है, बस आपको कंटिन्यूटी कुछ भी नंबर लिख के डॉट लगा देना है। डॉट का मतलब हो रहा है कि आगे कंटिन्यू चलते जा रहा है बिना रिपीट हुए। तो इस तरह से आप ई रेशनल नंबर निकाल सकते हो किसी भी दो रेशनल या किसी भी दो डेसिमल एक्सपांशन के बीच में। तो ये थे एग्जाम्पल्स, ये सारे एग्जाम्पल्स 1.3 के क्लियर हो गए। अब इसके बाद हम एक्सरसाइज स्टार्ट करने वाले हैं। इसके पुराने वीडियोस को देखने के लिए ये प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हैं। हमने क्लास नाइन्थ के सारे क्वेश्चंस एक्सरसाइज के साथ में एग्जाम्पल्स भी हमने समझाए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।